दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे तीन इंपॉर्टेंट बेयरिश कैंडलस्टिक्स पैटर्न्स के बारे में, जो कि हमें एक अपट्रेंड के बाद मार्केट टॉप परफॉर्म होते हुए देखने को मिलते हैं। सबसे पहले शूटिंग स्टार पैटर्न की बात करते हैं तो यहाँ पर जब प्राइसेस एक स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड के बाद एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल के नीचे पहुंचती हैं तो वहां पर हमें एक ह्यूज सेलिंग प्रेशर देखने को मिलता है, जिसकी वजह से शूटिंग स्टार कैंडलस्टिक फॉर्म हो जाती है। इसमें हमें ऊपर की तरफ एक लॉन्ग अपर शेडो देखने को मिलती है और नीचे की तरफ एक स्मॉल बॉडी देखने को मिलती है। इसके बाद आता है हैंगिंग मैन पैटर्न, जो कि बेसिकली एक हैमर कैंडलस्टिक की तरह ही होता है, बस ये हमें एक अपट्रेंड के बाद मार्केट टॉप परफॉर्म होते हुए देखने को मिलता है बिलो अ रेजिस्टेंस लेवल। इस कैंडल में हमें एक लॉन्ग लोअर शेडो देखने को मिलता है, जो कि ये बताता है कि एक स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड के बाद अब बाजार में सेलर्स की वापसी होते हुए देखने को मिल रही है और अब प्राइसेस में रिवर्सल आने की संभावना बहुत अधिक है। Third and last is the gravestone doji pattern. तो दोस्तों, इस पैटर्न की फॉर्मेशन के दौरान पहले बुल्स प्राइसेस को रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर ले जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन due to large number of sell orders यहां सारी की सारी डिमांड अब्जॉर्ब हो जाती है और प्राइसेस फाइनली जहां से ओपन हुई थी वहीं पर जाकर क्लोज हो जाती हैं और ग्रेवस्टोन डोजी पैटर्न फॉर्म हो जाता है।